सिर्फ छे महीने ये जरूर कर ले न रोज कम से कम आठ घंटे सोनी की कोशिस करे बहुत ज़्यादा चाय न पीएं काफी न पीएं इससे आपको नीद न आने की समस्या हो सकती है अब रोज सुबा सूरद निकलने से पहले उठने की कोशिस करें उठने के तुरंत बाद दो गिलास पानी पीने से आपका पाचन सही रहता है जब भी कुछ खाएं अच्छा खाएं कभी भी अपना नास्ता लेना मत भूले रोज कोई फल, सबजी या दूद से बना हुआ उत्पाद जरूर सेवन करें या चीज आपके शरीर को जरूरी पोसकत प्रदान करती है हर रोज कम से कम 10 मिनट कसरत या 30 मिनट माननी वाग जरूर करें साथ ही रोज सुबा कहीं एसी खुली जगा पर जाएं जहां आपको ताजी हवाल ले सकें सुबा सांत पूर्वक बैट कर 10 मिनट मेडि टेंशन करें रोज एक घंटा जरूर पढ़ें पढ़ने का काउन सा समय उचित है या माने नहीं रखता है जब भी आपको मौका मिले पढ़ने के लिए बैठ जाओ जब आप लोगों की साथ में हो तो दूसरों को बोलने का मौका दें और स्वयम सुनिए आप सुनकर बहुत ही नई चीज सीखेंगे जो आप बोलते हैं वह तो आप पहले से ही जानते हैं तो दोस्तों दूसरों को मौका बोलने का देजिए तो जब अपने माता पिता या घर के बुजुर्गों के साथ समय आवश्य से बिताएं आवश्यक रूप से आराम भी जरूर करें और जब काम कर रहे हों तो बीच बीच में अपने लिए समय जरूर निकारें और खूब हसें दोस्तों अगर पोस्ट अच्छी लगे तो हलके में लेकर छोड़ दीजिए लेकिन कमेंट करके बताइए कि ये पोस्ट आप लोगों को कैसे लगी और अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो लाइक, सस्क्राइब और सेयर और स्क्राइए